तो ब्रदर्स क्या हाल चाल। शादियों का माहौल हमारे चारों ओर बना हुआ है क्योंकि इस सीजन में सबसे ज़्यादा शादियां होती हैं। पर हमारे लिए प्रॉब्लम जब आती है जब हम अपने लिए कपड़े सेलेक्ट करते हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं और हम कंफ्यूज होते हैं कि हम क्या पहने। तो आज की इस वीडियो में हम पांच बेस्ट आउटफिट्स के बारे में बताने वाला हूं जो इस बार आप शादियों में पहन सकते हो और आप सबसे ज़्यादा हटी लगने वाले हो। और लास्ट में वीडियो में आपको कुछ टिप्स देने वाला हूँ जो आपको और भी ज़्यादा शानदार दिखाने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। इन आउटफिट्स को अगर आप इंप्लीमेंट करते हो तो आप बहुत ही ज़्यादा Stylish Guy लगोगे। और अगर आपने अभी तक Stylish Guy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही फैशनेबल videos लाते रहते हैं और आप मिस ना करें। तो भाई सब्सक्राइब भी कर देना। बढ़ते हैं अपनी वीडियो में विदाउट टाइम वेस्टिंग। तो भाई फर्स्ट वेडिंग आउटफिट्स होने वाला है हमारा शेरवानी। तो ब्रदर्स अगर आप शेरवानी पहनते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा क्लासी और रॉयल लुक मिलने वाला है। भाई आपको शेरवानी सिर्फ खास रिलेटिव्स के शादी में पहनना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा महंगी होती है। चाहे आप रेडीमेड लें या फिर सिलवाएं, आपको बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली पड़ने वाली है। तो भाई इसको आप सिर्फ अपने घर भाई बहन की शादी में ही पहने। आपको शेरवानी लेते हुए ये इस बात ध्यान में रखनी है, आपको कोई कढ़ाई और डिजाइन वाली शेरवानियों को इग्नोर करना है। आपको सिंपल डिजाइन कलर की शेरवानी को लेना है क्योंकि ये उन सभी शेरवानियों से अच्छा लुक देने वाली हैं। आप कुछ इस तरह की शेरवानियों को ले सकते हो। और हाँ भाई एक चीज़ और, वो सबसे ज़्यादा फिटिंग का भी ख्याल रखना है क्योंकि फिटिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो शेरवानी को अपनी फिटिंग के हिसाब से ही लें। और आप नीचे फॉर्मल लोफर्स पहन सकते हो और एक्सेसरीज में आप गोल्ड कलर की मेटल बेल्ट वाली वॉच पहन सकते हो जो काफ़ी शानदार लुक देने वाली है। भाई सेकंड वेडिंग आउटफिट्स होने वाला है हमारा जोधपुरी सूट। अगर आप इस बार शादियों में जोधपुरी सूट पहनना चाहते हैं तो भाई ये बहुत ही ज़्यादा क्लासी और रॉयल लुक देने वाला है। अगर आपको इस बार पहनना है तो इसमें भी भाइयों आपको फिटिंग का ख्याल रखना है, चाहे आप इसे रेडीमेड लें या फिर सिलवाएं, भाई मोर इम्पोर्टेंट फिटिंग। और भाई जोधपुरी सूट्स के कलर्स की बात करें जो बेस्ट होने वाले हैं तो आप रेड वाइन, नेवी ब्लू और ब्लैक, ये नाइस कलर होते हैं जो जोधपुरी सूट आप ले सकते हो इन कलर्स में और आपको बहुत ही ज़्यादा शानदार दिखाने वाली हैं। और जिसके साथ आप फॉर्मल लोफर्स पहन सकते हैं। और एक्सेसरीज की बात करें तो भाई लेदर बेल्ट फॉर्मल वॉच आप इसके साथ एक्सेसरी यूज़ कर सकते हैं जो कि काफ़ी शानदार रॉयल लुक देने वाला है। भाई बढ़ते हैं अपना थर्ड वेडिंग आउटफिट्स होने वाला है भाई थ्री पीस सूट। जी भाई थ्री पीस सूट ये बहुत ही बढ़िया आउटफिट्स होने वाला है जो कि काफी रिच और रॉयल लुक देने वाला है। और भाई ये भी सिर्फ आपको खास रिलेटिव्स की शादी में ही पहनना है क्योंकि ये भी बहुत ही ज्यादा कॉस्टली होता है। थ्री पीस सूट में भाई थ्री लेयर्स होती हैं, first shirt, second waistcoat and third blazer या सूट। तो भाई थ्री पीस सूट बहुत ही रिच और रॉयल लुक देता है। इसे भी आप अपने रेडीमेड या सिलवा सकते हो और अपनी फिटिंग का, अपनी बॉडी के हिसाब से फिटिंग बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना है, तभी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शानदार लुक देगा। और आपको कलर्स की बात करें तो भाई आप नेवी ब्लू, रेड वाइन या ब्लैक या मरहूम कलर ले सकते हो जिसमें आप, जिसके साथ आप नीचे फॉर्मल लोफर्स पहन सकते हो। और एक्सेसरीज में आप टाई, टाई पिन, पॉकेट स्क्वायर और लेदर बेल्ट की फॉर्मल वॉच, भाई ये इन सारे चीज़ों को आप अगर एक साथ ऐड करके पहनते हो आप बहुत ही ज़्यादा रिच एंड रॉयल लुक में आने वाले हो, तो आप इन सबको जरूर ले सकते हो। ये भाई आपको खास रिलेटिव्स की शादी में पहनना है तो आप ले सकते हो। भाई फोर्थ वेडिंग आउटफिट्स होने वाला है कुर्ता पजामा। जी भाई कुर्ता पजामा बहुत ही अच्छा लुक देता है, लेकिन आप इसे दूर के रिलेटिव्स की शादी में ही पहनना जो काफी अच्छा लुक देने वाला है। आप कुछ इस तरह से कुर्ता पजामा को और भी ज्यादा attractive बना सकते हो और पहन सकते हो। बस कुर्ता पजामा आपकी बॉडी के हिसाब से भाई फिट होना चाहिए, फिटिंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो कुर्ता पजामा आपकी बॉडी के हिसाब से फिटिंग होना चाहिए। और भाई कलर्स की बात करें तो आप ज्यादा ब्राइट कलर्स के कुर्ते को अवॉइड करना है, जैसे कि ऑरेंज और येलो टाइप्स के, इन तरह के कुर्ते को अवॉइड करना। आपको सिंपल कलर के कुर्ते को लेना है, सिंपल कलर का कुर्ता लेना है जिसमें सिंपल डिजाइन, सिंपल कलर, जो कि काफी अच्छा लुक देगा। आपको कुछ इस तरह का पजामा लेना है, इस तरह का नहीं, क्योंकि भाई ये हमारी हाइट कम दिखाता है और हमारे ऊपर ये अच्छा भी नहीं लगता, तो आप इस तरह के पजामे को अवॉइड करना है। और भाई अगर आपको कुर्ता पजामा को और भी ज्यादा attractive बनाना है तो आप एक नेहरू जैकेट को ऐड कर सकते हो जो पूरे आउटफिट्स को ही अलग दिखा देगा। और आप नीचे भाई फॉर्मल लोफर्स पहन सकते हो। और एक्सेसरीज की बात करें तो भाई लेदर बेल्ट वाली वॉच पहननी है, जो कि फॉर्मल वॉच होती है तो पहननी है, वो बहुत ही ज़्यादा शानदार लुक देने वाली है, तो आप बहुत ही ज़्यादा हटके लगने वाले हो, तो आप इनको भी यूज कर सकते हो, इनको भी आउटफिट्स को पहन सकते हो शादियों में और बहुत ही ज़्यादा शानदार लगो। एंड भाई लास्ट आउटफिट्स की बात करने वाले हैं तो फिफ्थ वेडिंग आउटफिट्स होने वाला भाई ब्लेजर। ब्लेजर तो भाई ब्लेजर्स को किसी की भी शादी में पहन सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हमको अच्छा दिखाते हैं और हम इनसे बहुत सारे आउटफिट्स बना सकते हैं। आप इसे शर्ट के साथ, टी शर्ट के साथ और आप एक और बढ़िया आइटम्स के साथ पहन सकते हो इसको, जो है नेक स्वेटर, जो कि काफ़ी अच्छा लुक देने वाला। और भाई कलर्स की बात करें तो आपको ब्लेजर सिर्फ ब्लैक, रेड वाइन इन्हीं कलर में लें और कलर से काफ़ी अच्छा लुक देने वाला है, तो आप इन कलर में ब्लेजर्स को लें। और भाई जीन्स या चीनों को आप इसके साथ नीचे पहन सकते हो। मैं रिकमेंड करूंगा भाई आपको चीनोस पहनने है, वो भी ब्लैक कलर का, तो आप ब्लैक कलर का चीनो पहन सकते हो और नीचे फॉर्मल लोफर्स या फिर आप व्हाइट स्नीकर्स का यूज कर सकते हो जो काफ़ी अच्छा लुक देने वाले हैं, तो भाई इसको भी आप यूज कर लेना। एक्सेसरीज में आप भाई वही लेदर बेल्ट वाली फॉर्मल वॉच, ये जो कि आपको अपने शूज से मैच करा लेनी है, जो काफ़ी अच्छा लुक देने वाली है। तो भाई ये तो हुए हमारे फाइव वेडिंग आउटफिट्स जो कि आपको इस शादियों में पहनने और आपको अपना लुक बढ़ा देना है, सबसे हटके लगना है।
ये तो हुए हमारे फाइव।
तो भाई आप आप टिप्स ले जिनसे आप बहुत ही ज़्यादा और भी ज़्यादा attractive बनोगे। तो भाई वो है फर्स्ट टिप, हेयर कट और बियर्ड। भाई आपको शादी से एक दो दिन पहले ही अपनी हेयर कट और बियर्ड को सेट करा लेना है, जो काफ़ी अच्छा लुक बना और भी ज़्यादा attractive बना देगा। और भाई शादी वाले दिन, जिस दिन शादी होती है उस दिन आपको अपने हेयर्स को वैक्स लगा के सेट करना है, क्योंकि ये हमारे हेयर्स को बहुत ही ज़्यादा और भी ज़्यादा स्टाइलिश बनाएंगे। आप वैक्स का यूज कर लेना है। और भाई थर्ड जो है वो है हमारी अच्छी परफ्यूम। भाई एक परफ्यूम, तो भाई एक अच्छी परफ्यूम भी हमारे पास होनी चाहिए, जो आप एक बढ़िया स्मेल हमारे पास होनी चाहिए जिससे लोग attract होती हैं। तो भाई एक अच्छी स्मेल वाला कोई परफ्यूम यूज कर सकते हो। तो ये तो थे कुछ टिप्स और आउटफिट्स। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हम ऐसे ही फैशनेबल videos लाते रहते हैं। भाई अगली वीडियो में जल्द ही मिलेंगे भाई, तब तक बाय।